और हर इंसान के घर पे रहती है वो चीज़। तो वो चीज़ आप सोच रहे होंगे गाइस कि क्या है क्या नहीं है। तो पहले जाने से पहले उसका हम नाम बता देते हैं, उसको हम साइकिल बोलते हैं। तो साइकिल हर इंसान के घर पे होती ही है, तो आप देख भी सकते हैं और आपको हम दिखा भी सकते हैं कि साइकिल कैसी रहती कैसी नहीं रहती। तो चलिए हम देख लेते हैं। तो आप देख सकते हैं ये साइकिल है और हर इंसान के घर पे होती है ये चीज़, आपको पता होगा। यहाँ इसमें दो मुठिया लगी हुई हैं और ये हैंडल है, इसको यहाँ से हम पकड़ के चलाते हैं। और ये ब्रेक है। ब्रेक बोले तो ब्रेक आपको लोगों को तो पता ही होगा ब्रेक कैसा होता है। तो जैसा कि हमने आपको बताया और दिखाया कि ब्रेक ऐसा होता है और ऐसे जाके यहाँ से स्टार्ट होने के बाद यहाँ जाके ख़त्म हो जाता है। तो इधर भी देख सकते हैं जैसा भी है और यहाँ भी देख सकते हैं कैसा है कैसा नहीं है। हर तरफ आप नज़र देख सकते हैं एक नज़र से, जैसा भी है एकदम बेहतरीन तरीका होता है और बेहतरीन तरीके के साथ साथ ये साइकिल यूनिक रहती है। तो हमने हैंडल की बात की गाइस, तो हमने अब ब्रेक की बात कर लेते हैं। ब्रेक यहाँ से स्टार्ट होता है। अगर हम यहाँ से मारते हैं गाइस तो आप देख सकते हैं कहाँ तक ये वर्क कर रहा है। वर्क करने के रीज़न है कि इसमें एक राड लगी हुई है जो यहाँ से गई हुई है और यहाँ से जाने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ एक नट भी लगा हुआ है, आर पार है ये नट, जो कि इधर भी देख सकते हैं आर पार कैसा है, इसमें भी नट लगा हुआ है। और उसके बाद एक उससे भी पतली राड गई है, यहाँ आप देख सकते हैं मोटी है, ठीक है। और यहाँ स्टार्टिंग में आप पतली भी है, यहाँ पतली से स्टार्ट होती है और यहाँ जाके ये ब्रेक लगी हुई है। ये अगर हम मारेंगे तो एक नंबर बेहतरीन से। और चैन की हम बात करें तो चैन ये दिख रहा होगा आपको कि चैन, ये चैन है सामने आपको दिख रहा होगा। और ये चलाने का चक्का है और यहाँ पीछे तक चैन आता है और यहाँ पे एक वो लगा हुआ है जो कि यहाँ से फिर रिटर्न आके इसी में पूरी तरीके से जॉइंट हो, हो गया। अब हम बात करने वाले हैं ताले की। तो ताला यहाँ से लग जाता है और चाबी हम निकाल के रख सकते हैं और कोई ले नहीं जा सकता। ताले, ताला लगने के बाद उसको फिर तोड़ना ही पड़ेगा तभी ले जा सकता है, पर इतना जल्दी उसको तोड़ भी नहीं सकते। और गद्दी की बात करें तो गद्दी आपके सामने दिख रही है और ये फट चुकी है, तो इसको नहीं लगवाना है अभी फ़िलहाल, जब तक काम चल रहा है चल रहा है, ठीक है। क्योंकि ये अभी हवा ववा है नहीं, इसको हमने अभी निकाला था कल, और कल निकालने के साथ ये कितनी बेहतरीन है वो भी आप समझ सकते हैं, समझने के साथ साथ अच्छे तरीके से देख सकते हैं। जैसे कि अगर टायर की बात करें तो टायर इसको हम बोलते हैं, ये जो सामने है ये टायर है और ये रिम है, और रिम में जो तिलियाँ लगी हैं वो बहुत सारी हैं।
ठीक है, और मेरी गार्ड की बात कर ले। ठीक है, मेरी गार्ड की बात करें तो मेरे गार्ड यहाँ से लगाता है। और अब हम बात करेंगे कैरियल की कि कैरियल कैसे लगता है, कैरियल कैसे लगता है, कैसे नहीं लगता। तो गाइस कैरियल ऐसे है और ये कैरियल ऐसे ही लग जाता है। ठीक, इस पे इंसान, लेडीज़ कुछ भी बैठ सकता है, क्योंकि यहाँ पे दो राडें निकली हुई हैं जो कि बहुत ही मजबूत से लगी हुई है, साइकिल में फिट की गई हैं। वो राडें बहुत ही मजबूत होती हैं। स्टैंड की बात करें तो स्टैंड भी यहाँ पे लगा हुआ है, जो कि हम दिखा देते हैं आपको। स्टैंड इसको हम बोलते हैं और यही स्टैंड है, तो वो भी लगा हुआ है यहाँ से शुरू होके यहाँ तक है और उधर से शुरू होके वहाँ तक है, जैसा भी है यहाँ भी शुरू है। और पैंडल की बात करें तो पैंडल ये है, यहाँ से हम चलाते हैं, ठीक है, जैसा कि हम चला के आपको कभी दिखाएंगे एकदम यूनिक तरीके से। तो आप देख सकते हैं हर एक चीज़, हर एक पार्ट आपको समझ में आ रहा होगा कैसा है कैसा नहीं। गाइस यहाँ पे भी एक वो लगा हुआ है और इधर भी वो लगा हुआ है। अगर आगे चलते हैं तो आगे कुछ यूनिक चीज़ें हैं। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको अच्छी तरीके से, अच्छे प्रकार से गाइस आपको साइकिल के बारे में समझ में आ गया होगा। तो चलिए हम आगे चल लेते हैं। तो फिर मिलते हैं कैसी वीडियो के साथ।